नमस्कार, मैं प्रकृति आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे इस कार्यक्रम में। हम सब जानते हैं वर्ष 2019 जो है वो कोरोना से पीड़ित रहा। 19 से 20 का जो ये सफ़र रहा ये बहुत ही दुख भरा भी रहा। ऐसे में भारत प्रगतिशील नज़र आ रहा है कोरोना से अपनी जंग में। वैक्सीन आने की भी जो है खबर आ चुकी है। ऐसे में लोगों को किस प्रकार सावधानियाँ बरतनी हैं जब तक कि उनको इंजेक्शन वैक्सीन लग नहीं जाता, और कोरोना से आगे कैसे बचा जा सकता है, इस पे बातचीत के लिए आज हमारे बीच मौजूद हैं डॉक्टर संजय पटेल जी, जो कि बाल रोग विशेषज्ञ हैं वाराणसी से। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
हम्म, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ।
डॉक्टर साहब, मैं आपसे सबसे पहले शुरू करते हैं। जैसे कि हम जान रहे हैं कि कोरोना का वैक्सीन जो है, टीका, वो आ चुका है। तो पहले तो ये बताइए कि टीका या दवाई जो भी है, कितने प्रकार की ये है?
अभी जो हम लोग के पास जो वैक्सीन जो आई है इंडिया में और इधर तीन फे तीन डेट को लग चुका है और उसमें काफ़ी लोगों को वैक्सीन लगी है। और हमारे यहाँ दो तरह की वैक्सीन है, एक कोवैक्सीन के नाम से है और एक कोविशील्ड है। तो कुछ जगह पर कोवैक्सीन लगाई जा रही है और कुछ जगह कोविशील्ड लगाई जा रही है, और जो कि दोनों काफ़ी इफ़ेक्टिव है।
जी। हम्म।
और हमें लगता है कि आने वाले समय में और जितनी ज़्यादा प्रोडक्शन होगी उस हिसाब से और लोगों को भी लगाया जाएगा। लेकिन अभी जो है हेल्थ वर्कर जो है वो प्राइवेट सेक्टर के हों या गवर्नमेंट सेक्टर के हैं, दोनों लोग को पहले फेज में लगाया जा रहा है।
ये जो इंजेक्शन है, ये कोरोना से पीड़ित रह चुके लोगों को लगाना ज़्यादा ज़रूरी है या हर किसी को लगाना ज़रूरी है?
नहीं, हाँ, अभी तो ये है कि सभी लोगों को लगाना है। जो पहले कोविड पॉजिटिव थे या किसी तरह से उनको इन्फेक्शन हो गया था उनको भी लगाना है, और जो नहीं इन्फेक्टेड थे पहले उनको भी लगाना है।
हम्म। जी। अ, जो कोविड पॉजिटिव पहले रह चुके हैं, अम, मैं ज़्यादा विज्ञान के बारे में नहीं जानती, लेकिन जितना मैं सुन और समझ रही हूँ, उनके अंदर एंटीबॉडीज़ बन जाती हैं।
जी, जी।
तो एक तरह से क्या वो कोरोना जैसे वायरस को खुद ही इम्यून हो चुके हैं? क्या फिर भी उन्हें इंजेक्शन लगाना ज़रूरी है?
नहीं, कई तरह के हैं वैक्सीन, जैसे जो सीवियर पेशेंट थे, जो सीरियस सीवियर सिम्टम्स था उनमें, तो उनमें तो एंटीबॉडी हो सकता ज़्यादा हो, लेकिन कुछ ऐसे ही पेशेंट थे जो एसिम्टोमेटिक थे, कोई सिम्टम्स नहीं था लेकिन पॉजिटिव थे, तो हो सकता उनके अंदर एंटीबॉडी कम बनी हो।
जी। जी। जी।
तो इसलिए सबको लगाना है कि जैसे उनको ऑलरेडी कुछ एंटीबॉडी उनके बॉडी में है, लेकिन हम लगाते हैं तो और एंटीबॉडी बन जाएगी, तो इससे उनके शरीर में और इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी।
अच्छा। हम्म। इम्यून इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी।
हाँ, इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाएगी अगेंस्ट जो है कोविड वायरस।
जी। जी, किसी भी वायरस से लड़ने की क्षमता बढ़ेगी उनकी।
जी, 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 जी।
जी। अ, ये वैक्सीन काम कैसे करेगा?
एक्चुअली ये वैक्सीन बॉडी में तो इनएक्टिव फॉर्म में लगाया जाता है, एक तरह का वायरस ही है।
जी।
और हमारे शरीर में धीरे धीरे इसके अगेंस्ट जो है बहुत सारे सेल्स होते हैं जो एंटीबॉडी बनाते हैं हमारे शरीर में। तो इस वायरस के अगेंस्ट धीरे धीरे हमारे शरीर में बहुत सारे एंटीबॉडी बन जाती हैं, जो आने वाले समय में अगर आपको कोरोना वायरस से इन्फेक्शन होता है तो ये एंटीबॉडी उससे लड़ेंगी और कोई इफ़ेक्ट नहीं आने देंगी वायरस का हमारे शरीर के ऊपर।
जी। अम, क्या इस वैक्सीन के टीके के कुछ दुष्प्रभाव भी हैं?
कुछ है लेकिन इतना सीरियस नहीं है दुष्प्रभाव।
जी।
जैसे कभी कभी बहुत लोगों को रिपोर्ट किया गया है, जैसे फीवर आ सकते हैं, माइल्ड ग्रेड, हेडक हो सकता है, बॉडी पेन हो सकता है, या जहाँ पर इंजेक्शन लग रहा है जिस साइड पर वहाँ भी थोड़ा बहुत पेन हो सकता है, लेकिन ऐसा कोई अभी सिम्टम्स नहीं आया है या दुष्प्रभाव नहीं आया है वैक्सीन का।
जी। जी अ, मतलब बहुत हल्के फुल्के आप कहना चाह रहे हैं कि बॉडी टू बॉडी डिपेंड करेगा।
हाँ, हल्के, इसलिए वैक्स हाँ, इसलिए डरने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों को वैक्सीन नहीं लगा है उन लोगों को भी आगे आकर वैक्सीन लगवाना चाहिए, इससे कोई बहुत दुष्प्रभाव नहीं है इस वैक्सीन का।
जी। हम्म। जी जी बिल्कुल। सैनिटाइज़र का इस्तेमाल जिस तरह से कहा जा रहा है कि करते रहना चाहिए, लेकिन क्या ये सैनिटाइज़र आपकी सेहत के लिए सही है, इतना ज़्यादा इसका इस्तेमाल करना?
नहीं, इतना ज़्यादा फ्रिक्वेंटली आपको यूज़ नहीं करना है। आपको लगता है जब चाहे, जैसे आप कोई चीज़ टच करते हो तो उस समय आपको सैनिटाइज़र से सैनिटाइज करना चाहिए हाथ।
जी।
ऐसा नहीं कि आप फ्रिक्वेंटली हर दो मिनट में या दस मिनट में आप सैनिटाइज़र का प्रयोग करें।
जी।
आपको जब लगता है कि आपको ऐसे चीज़ को टच किए हैं तो ज़रूर अपने हाथ को सैनिटाइज करें।
अ, आप बाल रोग विशेषज्ञ हैं, तो आपको मालूम होगा या अंदाज़ा होगा, क्या कोरोना का असर बच्चों पर भी दिखाई दिया?
जी जी जी। अभी तक ऐसा कुछ हम लोग फील्ड में भी हम लोगों ने देखा तो बहुत बच्चों के केसेस कोविड के नहीं आए।
जी।
जैसे हम लोगों ने एक दो केसेस देखे, लेकिन ऐसा एसिम्टोमेटिक था, कोई सीवियर केसेस बच्चों में मतलब सीरियसनेस नहीं देखा गया कि कोरोना वायरस का बहुत ज़्यादा इफेक्ट है बच्चों में।
जी, लेकिन कहा जाता है कि बच्चे बहुत नाजुक होते हैं, कोरोना जल्दी बच्चों पे असर करेगा। अगर आप कह रहे हैं कि ऐसे कोई केसेस नज़र नहीं आए तो हम क्या समझें इस बात से?
अब इससे यही है कि बच्चों को यही माना जाएगा कि बच्चों की इम्यूनिटी एडल्ट से बेटर होती है, इसलिए कोविड का बहुत ज़्यादा इफेक्ट बच्चों पर नहीं हुआ।
जी। जी, और बच्चों में की इम्यूनिटी एडल्ट से ज़्यादा होने का कारण क्या हो सकता है?
एक्चुअली में एक बॉडी स्ट्रक्चर है, इस तरह से उनके परवरिश या जो उनके रहन सहन या इस तरह की चीज़ें होती हैं या जो बॉडी स्ट्रक्चर माना जाए उसी के अकॉर्डिंग कि एडल्ट से बेटर होती है, इसलिए जो है उनकी इम्यूनिटी अच्छी होती है।
जी। जी, डॉक्टर साहब, अब देखिए धीरे धीरे जो है ज़िंदगी नॉर्मल हो रही है, तो ऐसे में लोग आप देख ही रहे हैं मार्केट, बाज़ार या जो भी कहें, भीड़ भाड़ के इलाकों में वापस भीड़ आने लगी है।
जी।
तो ऐसे में आपको क्या लग रहा है कि कोरोना का जो कहा जा रहा था कि दूसरा स्ट्रेन आ रहा है, तीसरा स्ट्रेन आ रहा है, अब अभी इस वक्त उसका क्या हालात है?
नहीं, दूसरा स्ट्रेन है हमारे इंडिया में भी आया है ब्रिटेन से, लेकिन आ, उतना ज़्यादा स्प्रेड नहीं है सेकेंड स्ट्रेन का और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी नहीं है जो रिपोर्ट्स आ रही हैं।
जी।
और अभी भी हम लोग को बच के ही रहना है, कोई कहा नहीं जा सकता कि वैक्सीन आ गया तो कोविड के केसेस बढ़ेंगे नहीं, हो सकता बढ़ भी जाए, दोबारा हो सकता है केसेस बढ़ने लगे। इसलिए हम लोगों को अभी भी जैसे पहले प्रिकॉशन लेते थे, आज भी हम लोग को प्रिकॉशन लेना चाहिए।
एक बार वैक्सीन लग गया, टीका टीकाकरण हो गया, क्या उसके बाद हम सामान्य जीवन जी पाएंगे?
जी, उसमें दो आ, टू डोज है वैक्सीन की। जब भी आपको जिस डेट पर लगता है उसके एक महीने बाद आपको फिर सेकेंड डोज लेना है। और दो डोज के बाद आपकी कम से कम आपके शरीर में कोरोना वैक्सीन से लड़ने की क्षमता नब्बे परसेंट से ऊपर हो जाती है, जिससे आप नब्बे परसेंट बचाव है आपके सेकेंड डोज लेने लेने के बाद।
जी। जी।
लेकिन उसके बाद भी हम लोग को बहुत सारे प्रिकॉशन, क्योंकि हमारी हमारे यहाँ अभी वैक्सीन सबको मिलने में काफ़ी समय लगेगा, तो इसलिए जो है हम लोग को जिनको वैक्सीन नहीं मिल पाई या आ, या जिनको लग गई है, और दोनों लोग को अभी भी बच के रहना है। अगर आपको लगी, हो सकता है आप दूसरे जिनको नहीं लगी उनको फैला सकते हैं, इसलिए दोनों लोग को तब भी हम लोग को प्रिकॉशन लेके ही रहना।
जी। जी। डॉक्टर साहब, आप हमारे जो जनता जनार्दन हैं जो इस वक्त आपका शो देख रहे हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
आ, हमारे तरफ से यही मैसेज है कि वैक्सीन कोई ज़रूरी नहीं है कि सबको अभी उपलब्ध हो पाए, और लेकिन ये है कि आने वाले समय में धीरे धीरे सबको उपलब्ध हो जाएगी। लेकिन उसके बाद भी हम लोगों को जैसे पहले प्रिकॉशन लेते थे, आज हम उस चीज़ को हमें अब भी पालन करना पड़ेगा। जैसे सोशल डिस्टेंसिंग है, दूरी बना के रखें, भीड़ में ना जाएं, और जब भी बाहर जाएं मास्क लगा के जाएं, और अब बार बार अपने हाथ को धोएं, जैसे साबुन से या अल्कोहल युक्त कोई भी पदार्थ उससे भी आप धुल सकते हैं, और सैनिटाइज़र का भी यूज कर सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, और हमारे जो बच्चे हैं उनके माता पिता को आप क्या कहना चाहेंगे बच्चों के लिए?
ये मैं आ, उनके माता पिता को यही कहना चाहेंगे कि आ, बच्चों को अभी भी थोड़ी सी दूरी बना के उनको रखना है, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ में लेकर ना जाएं।
जी। जी।
और जब भी बाहर जाएं तो मास्क ज़रूर, हाँ, मास्क पहना के ही बाहर उनको ले जाएं।
पहना के जाएं। डॉक्टर साहब, आपने बहुत सारी जानकारी आज हमको यहाँ पे दी।
जी जी
यहाँ आने के लिए, समय निकालने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत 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 thank you.
और आप सबसे कहेंगे जब तक टीकाकरण ना हो सावधानी बरतें। नमस्कार।